हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 31 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट फिफ्थ फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट पार्ट 7, हमारा देश भारत। तो देखिए क्या कहा गया बेटा आज की वर्कशीट में, भारत के पड़ोसी देश। तो आज की वर्कशीट में भारत के पड़ोसी देशों के बारे में बताया गया है। भारत 7 देशों के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है। देखो क्या कहा जा रहा है, स्थल की बात करें, देखो यहाँ से तो ये क्या है, ये जल सीमा हो जाएगी अगर यहाँ से कहीं करता है तो। ये जो है देखो यहाँ से कि इधर भी स्थल है और इधर भी स्थल है। तो भारत 7 देशों के साथ में स्थलीय सीमा साझा करता है। चीन, देखो यहाँ पे आपको देखो ये, ये जो एरिया है, देखो ये क्या हो गया, चीन है ना, ये देखो यहाँ से चीन। उसके बाद पाकिस्तान, देखो यहाँ से ये पाकिस्तान। उसके बाद अफगानिस्तान। तो ध्यान से देखो ये वाला जो पोर्शन है, कलर चेंज करके दिखाती हूँ आपको। देखो ये वाला जो पोर्शन है, ये देखो अफगानिस्तान, तो यहाँ से थोड़ा सा पोर्शन क्या होता है, अफगानिस्तान से भी टच होती है, सीमा बनती है। उसके बाद देखो म्यांमार, ये देखो ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे म्यांमार टच, देखो ये देश है ना म्यांमार। उसके बाद नेपाल, यहाँ से नेपाल से साझा करता है। भूटान, ये देखो भूटान से साझा करता है। उसके बाद बांग्लादेश, ये देखो बांग्लादेश। तो देखो कितनी सीमा हुई, चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, म्यांमार, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश। तो आपको ये नाम याद होने चाहिए कि भारत सात स्थलीय, सात देशों से स्थलीय सीमा साझा करता है, चीन, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, म्यांमार, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश। इसके अलावा देखो क्या लिखा गया है, दक्षिण में स्थित, दक्षिण में समुद्र में स्थित दो द्वीप देश हमारे पड़ोसी देश है। देखो श्रीलंका और यहाँ पे है मालदीव, दो हैं दक्षिण में समुद्र में स्थित दो द्वीप। आप याद रखेंगे द्वीप कितने हैं, अगर स्थलीय सीमा है तो 7 हो जाएगा, और अगर द्वीप पूछे जाए तो दो द्वीप कौन से, श्रीलंका और मालदीव क्या करते हैं, जलीय संधि बनाते हैं। ठीक है, श्रीलंका को पाक जल संधि भारत से अलग करती है। तो देखो क्या कहा गया है, श्रीलंका, और यहाँ से हम देखते हैं, ये देखो श्रीलंका और इंडिया में देखो यहाँ पे जो जल संधि है ना, इसको हम जल संधि कहते हैं। पाक जल संधि, इसका नाम क्या है, पाक जल संधि भारत से अलग करती है। श्रीलंका को पाक जल संधि भारत से अलग करती है। अब हम देखते हैं आगे क्या दिया गया है बेटा वर्कशीट में। देखिए क्या कहा गया है, राजनीतिक व प्रशासनिक विभाजन। ठीक है, भारत एक विशाल देश है, भारत एक विशाल देश है। प्रशासनिक क्रियाओं के लिए देश को 28 राज्यों और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया गया है। याद करो, ध्यान से समझो कि कितने राज्य हैं, 28 राज्य हैं, ठीक है, और 8 केंद्र शासित प्रदेश में विभाजित किया गया है। दिल्ली राष्ट्रीय मुख्य राजधानी है। तो दिल्ली जो यहाँ देखो, यहाँ पे जो दिल्ली है वो क्या है, भारत की मुख्य राजधानी है। राज्यों का निर्माण मुख्य रूप से भाषाओं के आधार पर किया गया है। राजाएं जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे राजस्थानी बोली जाती है, यहाँ गुजराती बोली जाती है ना, तो जैसी भाषाएं थी उसके अकॉर्डिंग उनको डिवाइड कर दिया गया है।
क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है। सबसे बड़ा राज्य कौन सा, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है, ठीक है। उसके बाद गोवा सबसे छोटा राज्य है। गोवा देखो यहाँ पर है, गोवा क्या है, सबसे छोटा राज्य है। राज्यों को जिलों में बांटा गया, अब राज्य है उनको और सब डिवीजन किया गया, जिलों में बांटा गया है, ठीक है स्टूडेंट। तो बेटा ये देखिए, ये आज हमने देखा कि भारत के विभिन्न राज्य, तो इससे रिलेटेड एक और वीडियो है, आप चैनल पर जाकर ढूंढ लीजिएगा, जिसमें सभी जो राज्य हैं उनकी पोजीशन बताई गई है कि कौन सी पोजीशन कहाँ पे है और एक कि उनकी कैपिटल, उनकी राजधानियाँ क्या है। तो आप वो भी वीडियो देखकर थोड़ी और नॉलेज भी यहाँ पर ले सकते हैं। आगे देखते हैं गतिविधि टू, भारत के राजनीतिक मानचित्र पर सभी राज्यों को केंद्र शासित प्रदेशों, भारत के राजनीतिक मानचित्र पर सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को चिन्हित करें। तो आपको क्या करना है, देखो बेटा यहाँ पे पहले गतिविधि देखते हैं। गतिविधि वन क्या कहा गया है, भारत में भौतिक मानचित्र पर सभी पड़ोसी देशों को चिन्हित करें। आपको क्या करना है, यहाँ पे गतिविधि वन क्या कहता है, देखो यहाँ पे जो भी राज्य हैं उनकी आपको एक मैप लेना है और मैप में क्या करना है, इस तरह से जैसे यहाँ पे लिखना पड़ेगा पाकिस्तान, यहाँ पे चीन, यहाँ अफगानिस्तान, तिब्बत, यहाँ पे नेपाल, ये नेपाल लिखेंगे, भूटान, इस तरह से जितने भी पड़ोसी देश हैं उनको आपको चिन्हित करना है। और सेकंड एक्टिविटी में क्या कहता है, देखो इस तरह से आप एक मैप लेंगे, इस मैप में आपको क्या करना है, सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को चिन्हित करना है। जैसे कि ये राजस्थान है, ये गुजरात है, इस तरह से आपको उनको चिन्हित करना है। यहीं इसी में से देख लीजिएगा बेटा, ठीक है। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, बताइए बेटा। तो आंसर नंबर वन आपका ये रहा, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, पाक जल संधि किन दो देशों के बीच स्थित है? तो पाक जल संधि भारत, आप लिखेंगे भारत और श्रीलंका के बीच में, भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है, ठीक है। उसके बाद भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश? तो भारत में 28 राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश है। तो इसका आंसर हम यहाँ से भी लिख सकते हैं, आंसर नंबर तीन। देखो ये हो जाएगा, देखो अच्छे से दिया गया है। देखो देश को, एक सेकेंड, देश को 28 राज्यों और आठ केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया गया है। ये आप लिख दीजिए, लिख दीजिएगा भारत में 28 राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो बच्चे आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.